कहते हैं स्कूल कॉलेज की लाइफ में और रियल लाइफ में बहुत डिफरेंस होता है, जिसमें कि सबसे बड़ा डिफरेंस तो ये होता है कि स्कूल और कॉलेज में क्या है ना, सबका सिलेबस एक जैसा होता है जो कि एक क्लास में होते हैं और उनके जो एग्जाम के क्वेश्चंस होते हैं वो एक जैसे आ रहे होते हैं, उनके आंसर्स भी एक जैसे होते हैं, जिसमें कि वो फुल ऑन उनको फुल फुल मार्क्स मिल जाते हैं। लेकिन जब हम आते हैं ना रियल लाइफ में, तो क्या है कि लाइफ में सबका सिलेबस डिफरेंट हो जाता है। किसी को अलग तरह के रिलेशन मिल रहे हैं, अलग तरह का करियर मिल रहा है, सबकी जो लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही है, अलग अलग तरह के चैलेंजेस आ रहे हैं, अलग अलग तरह के क्वेश्चंस लाइफ में उन्हें फेस करने पड़ते हैं और सबके जो आंसर्स होते हैं वो भी अलग अलग तरीके के होते हैं। और पता है प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जो भी हमने स्कूल और कॉलेज में सीखा होता है ना, उनमें से मैक्सिमम चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि रियल लाइफ को जब हम फेस करते हैं ना तो उस टाइम हमारे किसी काम नहीं आ रही होती। हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और आज के वीडियो में ना मैं आपके साथ 10 ऐसे ज़रूरी स्किल्स जो हम सबके लिए सीखने ज़रूरी है अगर हम चाहते हैं कि हम कॉन्फिडेंट बने, हम सेल्फ डिपेंडेंट बने लाइफ में, जो कि ऐसे स्किल्स हैं जो कि most of the schools, colleges, universities में कवर नहीं किए जाते रियल लाइफ में, लेकिन इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इन केस आप मेरी ये शक्ल आज पहली बार देख रहे हो ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके हमें हमारे हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. तो अब देखो, जब हम स्कूल कॉलेज से निकलते हैं ना तो हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी तो सीख लेते हैं जिससे कि हमको जॉब मिल जाएगी, हम अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, वो वाली नॉलेज हमें मिल जाती है, प्रोफेशनल नॉलेज मिल जाती है कई बार, तो हम पैसे अर्न करना शुरू कर देते हैं। लेकिन क्या होता है कि पैसे को मैनेज कैसे करना है, कैसे हम अपने फाइनेंसेस को मैनेज करें, कैसे हम बजटिंग करें, कैसे हम इन्वेस्ट करें, कैसे पैसे से पैसा कमाएं हम, किस तरीके से हमें रिटायरमेंट प्लानिंग करनी चाहिए अपनी, ये सारी बातें जो होती है ना ये सबके लिए जाननी ज़रूरी होती है, चाहे वो एक साइंस स्टूडेंट हो, चाहे वो एक आर्ट्स स्टूडेंट हो, चाहे वो एक कॉमर्स स्टूडेंट हो। लेकिन होता क्या है कि सिर्फ एक कॉमर्स रिलेटेड जो स्पेसिफिक स्ट्रीम है ना, उनको ये वाली सारी डिटेल में नॉलेज दी जाती है। तो बहुत डिटेल में नहीं, लेकिन एक आइडिया जो है ना वो हम सबको होना चाहिए कि किस तरीके से हम अपने पैसे को मैनेज करें, अपने फाइनेंसेस को मैनेज करें। हमें एक प्रॉपर बजट बनाना सीखना चाहिए ताकि ऐसा ना हो कि आज तो हमें लग रहा है कि बहुत अच्छी इनकम आ रही है, जितना मर्जी स्पेंड कर लो, लेकिन लॉन्ग टर्म में जाकर हमें ये रिग्रेट हो कि काश उस टाइम जब इतनी अच्छी इनकम आ रही थी तो पैसे सेव किए होते तो आज जो हमारा प्रेजेंट है वो और बेटर हो सकता था। तो फ्यूचर प्लानिंग को भी माइंड में रखना है, रिटायरमेंट एज को भी माइंड में रखना है। कई अनफॉर्सीन हमारे एक्सपेंसेस होते हैं जो एकदम से आ जाते हैं, जैसे कि हेल्थ रिलेटेड आ जाते हैं या फिर किसी के घर में मैरिज आ गई, फंक्शन आ गया, इस तरह के कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जो कि एकदम से आ जाते हैं, तो हमें उनको भी प्लान करके चलना है। तो एक बजट बनाकर हमें चलना ज़रूर है और हमें फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट ज़रूर करना है ताकि जो हम लगे हुए हैं ना ये मनी अर्न करने में, वही हमारा जो मनी है वो भी और मनी अर्न करने में लग जाए। तो इसलिए जितने भी आसपास के फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं उनके पास जाओ और सीखो कि किस तरीके से आप इन्वेस्ट कर सकते हो ताकि आप अपना फ्यूचर जो है उसको सिक्योर कर सको। फाइनेंसेस को मैनेज करने के साथ साथ ही कुकिंग जो है वो सिर्फ लड़कियों के सीखने की चीज़ नहीं है, वो लड़का हो चाहे लड़की हो, कोई भी हो ना, उसके लिए सीखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। मतलब ये नहीं है कि हम बिल्कुल प्रॉपर बेकर शेफ ऐसे कुछ बन जाएं, कुछ सिंपल डिशेस बनानी हर किसी को आनी चाहिए, जैसे कि पुलाव हो गया, खिचड़ी हो गई, उपमा हो गया, कुछ छोटी छोटी सी चीज़ें ऐसी जो इन केस कभी ऐसी सिचुएशन आए कि हम कहीं बाहर से भी खाना मंगा नहीं सकते और हमारे घर पर भी कोई ऐसा नहीं है जो हमें खाना बनाकर दे सके, तो उस सिचुएशन में बिल्कुल ऐसे भूखे मरने वाली हालत ना हो जाए और ऐसा ना हो कि हम सिर्फ नमकीन बिस्किट खा खा कर ही अपना टाइम चला रहे हो। और जब हम अपने हाथों से कुछ खाना बनाकर खाते हैं ना और दूसरों को खिलाते भी हैं, तो एक ना अलग ही तरह की अलग लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलती है अंदर से, एक अलग तरह की हैप्पीनेस मिलती है। इसलिए ये जो पुरानी सोच है उसको छोड़कर कि खाना बनाना और खाना खिलाना ये लड़कियों का काम है, हमें अगर हम चाहते हैं कि हम सेल्फ डिपेंडेंट बने तो ये बहुत ज़रूरी है कि जिस तरह से हम खुद कमा के अपना पेट भर सके वैसे ही हम अपने लिए पका कर भी अपना पेट भर सके। नेक्स्ट जो स्किल हमको सीखना है वो ये है कि हम चीज़ों को ना let go करके मूव ऑन करना सीखें। कई बार क्या है कि हम स्टक रहते हैं कई ऐसी सिचुएशंस में जो हमें परेशानी में हम हैं, लेकिन हम उससे बाहर ही नहीं निकलते क्योंकि हम वहाँ पर लगे हुए हैं, हमें लग रहा है कि कुछ सॉल्यूशन हो जाएगा, शायद हो जाएगा। तो हमको ये विजडम लेकर आना है कि हम इस चीज़ को ऑब्जर्व कर सकें कि जिस सिचुएशन में हम हैं या फॉर एग्जांपल जिस पर्सन के साथ हम आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं उसको मेरी बात समझ में आ भी रही है या नहीं आ रही है, या उसके डोर्स जो हैं बिल्कुल माइंड के बिल्कुल क्लोज ही हुए हुए हैं कि कुछ भी बोलोगे मेरी कुछ समझ में नहीं आने वाला। हम उसको बोली जा रहे हैं, समझाई जा रहे हैं, समझाई जा रहे हैं, उसको समझ ही नहीं आ रहा। और ये मूव ऑन करने का मतलब ये नहीं होगा कि हम हार गए और हम कमज़ोर थे, इसका मतलब ये होगा कि हमारे लिए उस आर्ग्यूमेंट को जीतना या उस पर्सन से जीतना उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारी मेंटल पीस। तो इसलिए अगर हम अपनी लाइफ को फुली एंजॉय करना चाहते हैं ना, तो हमको ऐसे लोग और ऐसे सिचुएशन से अपने आप को अलग करना मेंटली और फिजिकली दोनों तरह से भी सीखना होगा। स्टार्टिंग जब आप करोगे ना तो बहुत जोर लगेगा, लेकिन धीरे धीरे इसकी जब प्रैक्टिस हो जाएगी ना तो एक अलग ही तरह की फ्रीडम फील होती है। तो फिर हमें एक्चुअली में रियलाइज हो जाता है कि हमारी हैप्पीनेस के लिए ना हम खुद रिस्पॉन्सिबल हैं, तो हमारी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ऐसी कोई भी सिचुएशन या लोग हैं जिनकी वजह से हमारी हैप्पीनेस कम हो रही है, वहां से हम अपने आप को खींच कर अलग करके ले जाएं। अब स्कूल और कॉलेज में तो ना हमारे फ्रेंड्स बहुत इजीली बन जाते थे, एक टॉफ़ी दी और कोई फ्रेंड बन गया, कभी भी कट्टी हो गई, कभी भी बट्टी हो गई, ये हमारा सारा सिस्टम चलता रहता था। लेकिन आगे आगे क्या होता है, जब हम स्कूल कॉलेज से बाहर निकलते हैं ना तो ईगो हमारी ज़्यादा बड़ी होनी शुरू हो जाती है। फिर हमें कोई पुराना फ्रेंड भी मिलता है तो हमें लगता है वो पहले देके मुझे बुलाए ना, मैं क्यों पहले से हेलो बोलूँ, मैं क्यों उसको कॉल करूँ, उसने तो मुझे बर्थडे विश नहीं किया था, मैं क्यों बर्थडे विश करूँ। स्कूल और कॉलेज में जहाँ हम सब एक बराबर होकर एक साथ खेलते थे ना, तो रियल लाइफ में आते ही क्या होता है कि हर कोई एक दूसरे को अपने आप को सुपीरियर शो करने की कोशिश करने लग जाता है कि देख मैं कितना सक्सेसफुल हूँ, मेरे को कितना अच्छा लाइफ पार्टनर मिल गया है, वगैरह वगैरह। लेकिन रियलिटी में, रियल लाइफ में हमको रिलेशनशिप स्किल्स सीखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। हमें ये आना चाहिए कि किस तरीके से हमें रिलेशनशिप्स में बैलेंस मेंटेन करना है, कौन से रिलेशनशिप्स ऐसे हैं जो हमारे लिए टॉक्सिक हैं, किस तरीके से हम अपने रिलेशनशिप्स को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सी स्टडीज़ ये बताती हैं कि अगर कोई ऐसा पर्सन है ना जिसके बहुत अच्छे रिलेशनशिप्स हैं, बहुत अच्छा फ्रेंड सर्कल है, बहुत अच्छा सोशल सर्कल है, उसकी फैमिली मेम्बर्स के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग है, तो उससे उसका हैप्पीनेस लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो हमको सोशल स्किल्स भी सीखने होंगे कि किस तरीके से मिलना है, किस तरीके से बात करनी है, कब किससे क्या बोलना है, कैसे रिश्तों को टाइम देना है। हमारा सोशल सर्कल, हमारे रिलेशंस स्ट्रांग होते हैं ना, जितना अच्छे से हमें उनसे डील करना आता है, उतने ही लोगों से रिलेटेड हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स कम हो जाती हैं, हमारी लाइफ स्मूथ रहती है। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमको अपने साथ रिलेशन स्ट्रॉन्ग करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हमें खुद का बेस्ट फ्रेंड बनना है। जब हम अपने बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं ना, तो हम असल मायने में सेल्फ डिपेंडेंट होते हैं। रिश्तों से रिलेटेड ही एक स्किल जो हमें और सीखना है ना, वो ये है कि हमको दूसरे के शूज़ में पैर रखना सीखना है। मतलब हमें एम्पैथाइज करना सीखना है। कई बार ऐसा होता है कि हम जा रहे हैं सड़क पे, कोई एक पर्सन आए, वो बिना बात पे ही गुस्से में बात कर रहा है हमसे, हमने उसको कुछ बोला भी नहीं है और वो गुस्से में ही बात कर रहा है हमको कि साइड नहीं हट सकते तुम, यहाँ खड़े हो, ये है वो है। और हम क्या करते हैं, हम बिना कुछ जाने समझे हम भी आगे से चिल्लाना शुरू कर जाते हैं, पागल है क्या, कैसे बात कर रहा है, ये कोई तरीका है बात करने का। हमें एकदम से रिएक्ट करने की जगह ना किसी भी सिचुएशन में हमेशा पहले समझने की कोशिश करनी है कि जो सामने वाला पर्सन इस तरीके से रिएक्ट कर रहा है वो क्यों कर रहा है। हो सकता है वो पर्सन किसी पेन में हो, हो सकता है उसकी लाइफ में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही हो जो कि रिफ्लेक्ट हो रही है उसके बिहेवियर में। अगर हम एम्पैथाइज करना सीख लेते हैं ना, तो हम बहुत सी आर्ग्यूमेंट्स में पड़ने से बच जाते हैं, साथ ही साथ हमारे रिश्ते जो है ना वो भी बहुत स्ट्रांग होते हैं और जो कि हमारी रियल लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसी के साथ जो अप्स एंड डाउन्स आते हैं ना लाइफ में, जिनकी वजह से कभी हम बहुत इमोशनली हाई नोट पे होते हैं, कभी बहुत लो नोट पे आ जाते हैं, बहुत उदास हो जाते हैं, कभी बहुत खुश हो जाते हैं, तो उन इमोशंस से हमें डील करना भी आना चाहिए। यानी कि हमको इमोशनली कैसे अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है वो सीखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम इमोशनल स्ट्रेंथ पे काम नहीं करेंगे ना, तो ये तो होगा नहीं कि लाइफ हमेशा स्मूथ चलती रहेगी, मतलब बहुत सब कुछ बढ़िया बढ़िया ही होता रहेगा। कभी लो नोट पे भी लाइफ आएगी, तो हम उस जब लो नोट पे है ना, हम उस पे डील नहीं कर पाएंगे, हमें इमोशनल ब्रेकडाउन हो जाएगा, हम उदास हो जाएंगे, कुछ करने का मन नहीं करेगा। लेकिन अगर हम इमोशनली स्ट्रांग होंगे तो हम जब भी ऐसी सिचुएशन आएगी लाइफ में, कोई चैलेंजिंग सिचुएशन आएगी, तो हम ज़्यादा अच्छे से उस सिचुएशन को फेस कर पाएंगे और जल्दी से जल्दी उस सिचुएशन से खुद को बाहर निकाल पाएंगे। ऑल इन ऑल अगर हम इमोशनली स्ट्रांग होंगे ना, तो लाइफ में आने वाले हर अप्स एंड डाउन्स में हम खुद को मजबूती से संभाल के रख पाएंगे। हमारी इमोशनल स्ट्रेंथ ही हमें इमोशनली इंडिपेंडेंट भी बनाती है, यानी कि हमारे इमोशंस को कोई और कंट्रोल भी नहीं कर पाता। इमोशनली स्ट्रांग हम कैसे बने, इससे रिलेटेड एक डिटेल्ड वीडियो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो आप चाहो तो इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी देख सकते हो।
नेक्स्ट जो चीज़ हमारे लिए सीखनी बहुत ज़रूरी है वो है ड्राइविंग, और ये सीखनी हम सबके लिए ज़रूरी है, इंक्लूडिंग मी। ड्राइविंग मुझे भी नहीं आती है और मैंने भी इसको अपने लिस्ट में लिखा हुआ है कि मुझे ड्राइविंग सीखनी बहुत ज़रूरी है। थोड़ा बहुत मैंने सीखना स्टार्ट भी किया है, मैंने ड्राइविंग क्लासेस भी अटेंड की हैं। जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करते ना, हम उसमें कॉन्फिडेंट नहीं हो पाते। ड्राइविंग सीखनी क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ड्राइविंग सीखने से हम सेल्फ डिपेंडेंट रहते हैं। हमें कहीं पे भी जाना हो तो हम डिपेंडेंट नहीं होते कि कोई आए हमको लेकर चला जाए, कोई फ्री होगा तो वो हमें लेकर जाएगा। जब हम सेल्फ डिपेंडेंट होते हैं तो एक अलग तरह का कॉन्फिडेंस आता है। तो इसलिए ड्राइविंग सीखनी सबके लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट चीज़ जो हमारे लिए सीखनी बहुत ज़रूरी है ना, वो है कि कुछ ओवर the counter जो मेडिसिन्स होती हैं उनकी नॉलेज होनी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि हम अपने घर में उनको अपने पास रख सकें। हम ट्रेवल कर रहे हैं तो हम उनको अपने पास रख सकें, ताकि कभी भी कोई इमरजेंसी वाली सिचुएशन हो या कोई भी छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं जो रूटीन में, कभी हेडेक हो गया, कभी हल्का फुल्का कोल्ड हो गया, कभी हल्का सा कफ हो गया, उन सब चीज़ों के लिए हमें भाग भाग के डॉक्टर के पास ना जाना पड़े। तो गूगल चाचा से नहीं, अपने फैमिली डॉक्टर से मिल करना हमें एक अपनी ओवर the counter medicine की लिस्ट बनानी चाहिए और हमें उनकी नॉलेज भी होनी चाहिए कि कौन सी मेडिसिन किस टाइम पे यूज़ करनी है। स्पेशली जिनके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं ना, उनको तो कुछ ये नॉर्मल जो रूटीन में कोल्ड, कफ, वॉमिटिंग और स्टमक पेन, इन सब की जो मेडिसिन है ना, इनके बारे में पूछकर अपने डॉक्टर से लिखवाकर अपने घर में ज़रूर रखनी चाहिए और पता भी होना चाहिए कि कब कौन सी मेडिसिन जो है वो लेनी है, ताकि अगर डॉक्टर के पास जा भी रहे हैं ना हम दिखाने, तो इन बिटवीन हमें रिलीफ मिल सके उस प्रॉब्लम से, थोड़ा सा जो प्रॉब्लम है वो कम हो सके। ज़रूरी नहीं है कि एलोपैथी की आप मेडिसिन रखो, आप आयुर्वेदिक मेडिसिन भी घर में रख सकते हो, वो भी बहुत इफेक्टिव है। और मैं पर्सनली आयुर्वेदा में ना बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ। अगर आप चाहते हो ना कि मैं आप सबके साथ शेयर करूँ कि मेरा घर पे जो मेडिकल बॉक्स है उसमें मैं कौन सी ओवर the counter medicine रखती हूँ, चाहे वो एलोपैथी की हो चाहे वो आयुर्वेदिक हो, वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट जो हम सबको आना चाहिए वो है हमें अपनी केयर कैसे करनी है, हमें खुद को ग्रूम कैसे करना है, वो हम सबको आना चाहिए। फीमेल्स है तो उनको बेसिक्स जो मेकअप के होते हैं वो ज़रूर आने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई भी छोटा मोटा फंक्शन आ रहा है तो फिर भाग के जाओ कि कोई आ जाए, कोई आईलाइनर लगा दे, कोई आ जाए मेरे हेयर की सेटिंग करके चला जाए। तो थोड़ा बहुत खुद को ग्रूम करना, खुद को कैसे रेडी करना है, कैसे हम अपना बेस्ट दिख सकते हैं, वो हमें सीखना है। थोड़े से बेसिक्स की आईलाइनर कैसे लगता है, फाउंडेशन कैसे अप्लाई करा जाता है, इन सब की नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी होती है ताकि खुद को अच्छा दिखाने के लिए ना हमें किसी और के ऊपर हमेशा डिपेंड ना होना पड़े। फाइनली जो हमारे लिए सीखना बहुत ज़रूरी होता है, जो हमें सेल्फ डिपेंडेंट तो बनाते ही बनाता है, जो कि हमें लाइफ में, हम जो एक्चुअली लाइफ में जी रहे हैं ना, जो कि हमारा काम है लाइफ को एंजॉय कर पाना, वो हम ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं, हम अपने लिए टाइम निकाल पाते हैं। वो होता है कि गोल्स को कैसे सेट करना है, चाहे वो डेली हो, चाहे वो वीकली हो, चाहे वो मंथली हो, चाहे वो ईयरली हो।
कैसे गोल्स को सेट करना है, कैसे अपनी प्रायोरिटीज़ को डिफाइन करना है, कैसे उन गोल्स को step by step action plan बनाकर हमको उन्हें अचीव करना है, ये सब सीखना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। गोल सेट करने का मतलब है एक टारगेट कि हमारा ये पर्पस है, हमको ये अचीव करना है, हम जो भी काम कर रहे हैं वो इस चीज़ के लिए कर रहे हैं। और जब हम उनको सेट कर लेते हैं, अपने टाइम को मैनेज कर लेते हैं प्रॉपरली, ये जो टाइम हमारा है ये सेपरेटली हमने रख दिया है अपनी प्रोफेशनल लाइफ के लिए, और ये जो टाइम हमारा है वो अब सिर्फ और सिर्फ मेरा अपना या फिर मेरी फैमिली के लिए है। जब हम क्लियरली डिफाइन कर देते हैं ना अपने गोल्स को और क्लियरली डिवाइड कर देते हैं फिर अपने टाइम को उसमें, तो हम ज़्यादा स्मूथली अपनी लाइफ को एंजॉय कर पाते हैं और जो हमारी लाइफ है वो ना बिल्कुल ऐसे स्कैटर्ड सी नहीं रहती। तो ये जो 10 स्किल्स मैंने आपके साथ शेयर किया है ना, आप इनमें से किस किस पे काम करने वाले हो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो ना तो लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।